Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कस करेंगे जो है रशिया के अंदर हुए ऑयल स्पिल्स। तो आपको पता है कि रिसेंटली रशिया के अंदर ऑयल स्पिल्स हुए थे, तो उसी के रिगार्डिंग हम पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्योंकि आपको जी एस वन और जी एस थ्री दोनों में ही पूछा जा सकता है। तो क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्या स्टैटिक टॉपिक जो है वो लिंक हो सकता है और मैप के अंदर कहाँ कहाँ के इंपॉर्टेंट सिटीज हैं या इंपॉर्टेंट एरियाज हैं जहाँ से आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो सब इस वीडियो में कवर होगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के आर्टिकुलेट चैनल की हैं वो मिलती रहें। साथ ही मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा Unacademy प्लस के बारे में, जिसके अंदर आप एक ही सब्सक्रिप्शन से बहुत सारे courses की वीडियोस, लेक्चर्स जो हैं वो देख सकते हो और आप अपनी तैयारी घर बैठे-बैठे कर सकते हो। इसके अंदर हमारे पास कई सारे प्लान्स हैं, वन मंथ का प्लान है, थ्री मंथ्स का प्लान है, सिक्स मंथ्स का प्लान है, एक साल का और दो साल के भी प्लान्स हैं। सबसे ज़्यादा फायदा आपको दो साल के प्लान में होता है क्योंकि इसके अंदर आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक ऑफ मिल जाता है एंड आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा using the code A N I seven. तो आपका टोटल अमाउंट दो साल का बनता है फोर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड, जो किसी भी ऑफलाइन कोचिंग से बहुत ज़्यादा कम है एंड आपको काफ़ी अच्छे वीडियोस इसमें देखने को मिलते हैं। प्लस इसके बहुत सारे और भी फायदे हैं जो हम लेक्चर के एंड में डिस्कस करेंगे। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy Articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफ कोर्स ये सब फ्री है। So Russia has declared a state of emergency in its Krasnoyarsk region after power plant fuel leaked, causing 20,000 tons of diesel oil to escape into Ambarnaya River. तो आपको याद रखना है Ambarnaya River और Krasnoyarsk region, तो इन दोनों जगह की बात हो रही है मेनली। तो इमरजेंसी लगाई गई है क्रास्नोयार्स्क रीजन के अंदर एंड ट्वेंटी थाउजेंड जो टन्स ऑफ डीजल ऑयल था वो लीक हो गया किस के अंदर, रिवर के अंदर, जो कि है Ambarnaya river. Krasnoyarsk region is located in the vast and sparsely populated Siberian peninsula. तो ये साइबेरिया के रीजन के अंदर लोकेटेड है और बहुत ज़्यादा कम पॉपुलेशन है वहाँ पे। And Ambarnaya river is the part of a network that flows into the environmentally sensitive Arctic zone. तो ये आर्टिक Arctic Ocean के अंदर चला जाता है जो कि एनवायरमेंटली सेंसिटिव एरियाज के अंदर आता है, हमारे इकोलॉजी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे जो पोल्यूशन बढ़ रहा है उससे कहीं ना कहीं एनवायरनमेंट का ओवरऑल नुकसान हो रहा है, जिसको रिस्टोर करना बड़ा मुश्किल हो जाए।
तो आप यहाँ पे मैप में देख सकते हो, ये है आपका आर्कटिक सर्कल। तो आर्कटिक सर्कल ये है आपका, और जो आपका साइट है ऑयल स्पिल्स का वो ये है। तो यहाँ से बेसिकली पूरे के पूरे आपका जो Arctic Ocean है उसके अंदर कंटेमिनेशन हो सकता है, और ये आपका नॉर्थ पोल आ गया बिल्कुल सेंटर में। सो इसीलिए हमारे लिए एनवायरमेंटली बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग चीज़ है। तो आपको पूछा जा सकता है कि आर्कटिक सर्कल जो है इसकी लोकेशन क्या है या कौन से कौन से कंट्री से ये पास करता है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये sixty six and half degrees पे लोकेटेड है। लैटिट्यूड है ये, लॉन्गिट्यूड्स होते हैं ऐसे वाले, लैटिट्यूड्स होते हैं ऐसे वाले, लैटिट्यूड्स पैरेलल होते हैं। एंड क्योंकि ऊपर की तरफ है, नॉर्थ की बात हो रही है, तो ये नॉर्थ में आएगा, sixty six and half degrees north. और ये एट कंट्री से पास होता है, आठ कंट्रीज हैं जिसको ये इंटरसेक्ट करता है। एक तो आपका नॉर्वे हो गया, उसके बाद आपका स्वीडन हो गया, यहाँ पे आप स्वीडन देख सकते हो, नॉर्वे इसी तरफ आएंगे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। उसके बाद फिनलैंड अगेन स्कैंडिनेवियन कंट्री, उसके बाद रशिया, रशिया के बाद आपका यूएसए का ये जो अलास्का वाला पोर्शन है यूएसए, उसके बाद कनाडा का ऊपर वाला भाग ये वाला जो एरिया है, एंड उसके बाद आपका डेनमार्क जो कि ग्रीनलैंड, क्योंकि डेनमार्क कंट्रोल करता है तो ग्रीनलैंड या डेनमार्क, एंड उसके बाद आइसलैंड, आइसलैंड का एक छोटा सा आइलैंड यहाँ पे बीच में पड़ता है। तो ये आठ कंट्रीज के नाम जो है आपको याद रखने हैं और यहाँ से आपको क्वेश्चन आ सकता है। तो अगेन रिवाइज कर लेते हैं, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड स्कैंडिनेवियंस में हो गया, उसके बाद रशिया हो गया, यूएसए हो गया, यूएसए का अलास्का वाला पोर्शन, कनाडा हो गया, डेनमार्क का ग्रीनलैंड वाला पोर्शन और आइसलैंड का एक छोटा सा आइलैंड। तो ये आठ कंट्रीज हैं जहां से ये पास ऑन करता है। तो अगर आपको लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स में कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरे बेसिक ज्योग्राफी वाले courses देख सकते हो, जिसके अंदर हम एनसीईआरटी से शुरू कर रखा है हमने, तो उसके अंदर आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। The thermoelectric power plant located in near Norilsk city, known as the country's nickel capital, around 3000 kilometer northeast of Moscow, जो कैपिटल है रशिया का, is built on permafrost which has weakened over the years owing to climate change. तो हमें परमाफ्रॉस्ट को समझना है क्या होता है परमाफ्रॉस्ट, और इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में समझेंगे। मॉस्को के पास पड़ता है, मॉस्को से काफी दूर पड़ता है ये जो आपका सिटी है, और ये सिटी की इंपॉर्टेंस क्या है, इसको कंट्री का यानी कि रशिया का निकल कैपिटल बोला जाता है, और निकल मेटल का काफी ज्यादा उपयोग होता है, आपको पता है इलेक्ट्रिक चीजों वगैरह में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है इनके लिए। और ये थर्मो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट था जहां से लीकेज हुई है। This has caused the pillars that supported the plant's fuel tank to sink, leading to a loss of containment. तो बेसिकली हुआ क्या कि परमाफ्रॉस्ट था, यानी कि वो पूरा का पूरा जो मैदान था वो जमा हुआ था, और वो जमा हुआ मैदान जो क्लाइमेट चेंज के कारण टेम्परेचर बढ़ रहा है उसके कारण थोड़ा थोड़ा पिघलने लगा, जिसके कारण जो फ्यूल टैंक था वो डूबने लगा और सारा का सारा जो ऑयल था वो लीक होने लग गया। तो ओवरऑल आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं गलती जो निकाली जा रही है वो क्लाइमेट चेंज की निकाली जा रही है, और क्लाइमेट चेंज का सबसे बड़ा अगर कोई रीजन है तो वो ह्यूमंस है। तो अगेन इनडायरेक्टली ह्यूमंस की ही गलती थी जिसके कारण ये पूरा प्रॉब्लम हुआ। एंड इसके अलावा जो ये नॉरिल्स्क सिटी है ये अपने आप में ही परमाफ्रॉस्ट के ऊपर ही बना हुआ सिटी है, इसकी भी हम लोकेशन अभी मैप में देखते हैं।
According to a report, Norilsk is one of the most heavily polluted places on the earth. तो रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड प्लेसेस के अंदर नॉरिल्स्क का भी नाम आता है, तो one of the most polluted cities है ये वर्ल्ड में। तो ये आप मैप देख सकते हो, ये वाला एरिया आ गया आपका नॉरिल्स्क का। तो आप देख सकते हो कितना पास है ये हमारे आर्कटिक सर्कल से, क्योंकि अभी हमने आर्कटिक सर्कल देखा था, इस तरह से वो क्रॉस करता हुआ जा रहा था। एंड जो कैपिटल है मॉस्को, वहां से काफी ज्यादा दूर है, लगभग 3000 किलोमीटर्स ये दूर बताया जा रहा है। तो ये एरिया पूरा जमा रहता है, इसीलिए इसको परमाफ्रॉस्ट कहते हैं। तो अब देखिए परमाफ्रॉस्ट का मीनिंग क्या होता है। The ground that remains frozen for two or more consecutive years, यानी कि दो या दो से ज्यादा साल लगातार अगर कोई चीज जमा हुआ है, कोई एरिया जमा हुआ है, ग्राउंड जमा हुआ है, तो उसको हम परमाफ्रॉस्ट कहते हैं। तो आपको प्रीलिम्स में इस तरह से टेक्निकल पूछा जा सकता है कि परमाफ्रॉस्ट होता क्या है। तो जनरल मीनिंग तो है कि कोई भी मैदान जमा हुआ है, लेकिन टेक्निकल मीनिंग क्या है, वो है कि दो या दो से ज्यादा साल तक अगर कोई एरिया जमा हुआ है तो उसको हम परमाफ्रॉस्ट कहते हैं। Permafrost is composed of rock, soil, sediments and varying amount of ice that binds the element together. तो इसके अंदर आपको पत्थर भी हो सकते हैं, सॉइल भी हो सकती है और सेडिमेंट्स वगैरह भी हो सकते हैं, यानी कि अन्य चीजें भी हो सकती हैं जिनको आइस के साथ बांध के, जो आइस के साथ जुड़ के वो पूरा का पूरा ग्राउंड जो है वो फ्रोज हुआ हुआ है। तो आप ऐसे लगाओ कि अगर आप एक प्लेट के अंदर बर्फ जमा देते हैं और बर्फ के बीच में आप मिट्टी भी डाल देते हो, पत्ते वगैरह भी डाल देते हो और एक दो पत्थर वगैरह भी डाल देते हो अपने लॉन में से निकाल के, और उस पूरे को पानी से भर देते हो, उसका फ्रीजर में जमा देते हो। तो जमने के बाद जो आपके पास चीज आएगी जिसके अंदर आइस है, और आइस ने किस किस चीज को बाइंड करके रखा है, आइस ने आपकी सॉइल को भी बाइंड किया हुआ है, रॉक्स को भी बाइंड किया हुआ है, और सेडिमेंट्स जैसे कि प्लांट्स वगैरह के रिमेन्स हो गए या कोई डेड एनिमल्स के रिमेन्स हो गए, वो सब भी इकट्ठे बाइंड करके रखे हुए हैं। बाइंड कौन कर रहा है? आइस बाइंड कर रही है उन सबको इकट्ठा। तो उस चीज को परमानेंट परमाफ्रॉस्ट कहोगे आप। तो आपके पास जो फ्रीजर में से निकल के आएगा वो होगा परमाफ्रॉस्ट। और अगेन यहाँ पे टेक्निकल डेफिनेशन के अंदर दो या दो से ज्यादा साल तक वो जमा रहना चाहिए। क्लाइमेट चेंज से क्या हुआ, जो आइस की बाइंडिंग है वो पिघलने लगी, गर्मी बढ़ी, बर्फ का पिघलने लगी, तो वो बाइंडिंग जो है वो लूज होगी। तो रॉक्स अलग होगी, सॉइल अलग होगी, सेडिमेंट्स अलग हो गए, और सारा का सारा जो आइस है वो पानी बनने लग गया, जिससे कि वो पूरा का पूरा एरिया जो है वो लूज हो गया, ग्राउंड लूज हो गया, जिसके कारण जो आपका फ्यूल वाला एरिया है वो सिंक करने लग गया और फ्यूल में लीकेज हो गई। Some permafrost is frozen for 10 years, 100 years and even thousands of years. तो अर्थ के ऊपर कुछ एरिया ऐसे भी हैं जहाँ पे परमाफ्रॉस्ट जो है वो 10 साल से लगातार चल रहा है या 100 साल से लग रहा है, और कुछ में थाउजेंड ऑफ ईयर्स हो गए हैं लगातार वो जो एरिया है वो जमा हुआ है, लगातार परमाफ्रॉस्ट जो है वो चल रहा है। तो अगेन इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जरूरी नहीं है कि हर जगह जहाँ पे परमाफ्रॉस्ट है वहाँ पे परमानेंट फ्रॉस्ट रहे, लेकिन हाँ बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे दसियों सालों से या हंड्रेड ईयर से या थाउजेंड ईयर से भी लगातार परमाफ्रॉस्ट चल रहा है।
नेक्स्ट आता है the leak can have serious impact on the local ecology. तो इकोलॉजी के ऊपर लीक क्या जो ऑयल लीक हुआ है उससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, क्योंकि आपको पता है जब भी एक तो ऑयल जो होता है वो पानी में घुलता नहीं है, वो तैरने लगता है। जब वो आप ऑयल को पानी के ऊपर तैराओगे तो जो सनलाइट की पेनिट्रेशन है वो बहुत कम हो जाएगी, सनलाइट नीचे जाना मुश्किल हो जाएगा। तो उससे क्या होगा, जो नीचे वाली लाइफ है उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, उसको वो कहीं ना कहीं जो थोड़ी बहुत ही सनलाइट आ रही थी, क्योंकि आर्कटिक एरिया है पहले ही कम सनलाइट आती है, वो सनलाइट में ब्लॉकेज हो जाएगी, जिससे उनकी रेस्पिरेशन प्रॉब्लम्स आएंगी और हो सकता है जो मरीन लाइफ है, मरीन इकोसिस्टम है, फ्लोरा और फौना का, उसकी जान को खतरा हो जाए और वो मरने लग जाए। अब इसके अगेन आपका जो रिवर है उसका दिखा बताया गया है अब आगे कि अंबरनया जो रिवर है ये अल्टीमेटली पयासिनो लेक में चली जाती है या फिर पयासिना, प्यासिना रिवर के अंदर चली जाती है, और वो जो है आगे कारा सी से कनेक्टेड है जो कि Arctic Ocean से कनेक्टेड है। तो अल्टीमेटली ये जो अंबरनया रिवर है ये अल्टीमेटली आप कह सकते हो कि Arctic Ocean में ही जाके खुलती है। तो वो सारा का सारा जो ऑयल है, जो इतना ज़्यादा ह्यूज अमाउंट में ऑयल लीक हुआ है, वो पूरा का पूरा Arctic Ocean तक पहुंच जाएगा, Arctic Ocean को कंटामिनेट कर देगा। The most toxic components of diesel fuel are light aromatics. तो इसके अंदर सबसे ज्यादा टॉक्सिक, सबसे ज्यादा खतरनाक, सबसे ज्यादा पॉइजनस सब्सटेंसेस कौन से होते हैं? Benzene, toluene, ethyl benzene and xylene. तो ये चार इसके अंदर लाइट एरोमैटिक्स होते हैं जो सबसे ज्यादा टॉक्सिक माने जाते हैं। Which is significant quantities will nevertheless dissolve in water and can in no way be collected. और ये क्योंकि इतनी ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर है, इसको कलेक्ट करना भी इम्पॉसिबल हो जाएगा और ये धीरे धीरे पानी के साथ घुल जाएंगे तो पानी को कंटेमिनेट कर देंगे, पानी को टॉक्सिक बना देंगे। और एक बार जब पानी में कोई चीज़ घुल जाती है तो उसको पानी से अलग करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये अगेन एक बड़ा चैलेंज हमारे लिए रहेगा, क्योंकि ऑयल स्पिल्स के लिए नॉर्मली क्या किया जाता था, सॉ डस्ट जो होती है, सॉ डस्ट, सॉ डस्ट बेसिकली क्या होता है, जब आप लकड़ी वगैरह का काम करते हो तो जो लकड़ी का बुरादा बच जाता है, जिसको लकड़ी का बारीक सा चूरा कह सकते हो, उस चीज को बिछा दिया जाता था ऑयल स्पिल्स के ऊपर, ताकि वो सारा का सारा ऑयल जो है वो चूस ले। तो सॉडस्ट सारा का सारा ऑयल जो था वो चूस लेता था एंड उसके बाद उसको उठा के कलेक्ट कर लिया जाता था उस सारी सॉडस्ट को, तो उसके साथ साथ ऑयल भी साफ हो जाता था। लेकिन इसके अंदर जो ये टॉक्सिक केमिकल्स हैं वो वाटर सॉल्यूबल हैं, तो वो जो टॉक्सिक केमिकल्स हैं वो पानी में घुल जाएंगे, बाकी का ऑयल ऊपर पड़ा रह जाएगा, तो अल्टीमेटली पानी कंटेमिनेट हो जाएगा और इन टॉक्सिक केमिकल्स को हम पानी में से नहीं निकाल पाएंगे। ये जो साइंटिस्ट हैं उनका कंसर्न है। Damage to the Arctic waterways due to spills could be least over US dollar 76 millions. The estimate does not include the atmospheric damage due to greenhouse gases or soil pollution. तो अगेन यहाँ पे एक environmental impact assessment, हम देखते हैं एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट में आपको कॉस्ट लगानी होती है कि कितना अमाउंट ऑफ मनी में कितना नुकसान कर रहे हैं हम एनवायरनमेंट का, तो उस तरह से हम देखते हैं कि कितना हमें रिस्टोरेशन पे खर्चा करना पड़ेगा एंड ऑल। तो इसके अंदाजा लगाया जा रहा है कि 76 मिलियन डॉलर्स का जो है नुकसान हो जाएगा एनवायरनमेंट को, और इस कॉस्ट के अंदर भी एटमॉस्फेरिक डैमेज जो हो रहा है ग्रीन हाउस गैसेस से या सॉइल पोल्यूशन से, वो हम इंक्लूड नहीं कर रहे। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए फिगर्स नहीं है, बस आपको ये याद रखना है कि एनवायरनमेंट को ह्यूज डैमेज हो रहा है। According to environmentalist the river would be difficult to clean given its shallow waters, यानी कि जो पानी है वो गहरा नहीं है, एंड रिमोट लोकेशन, लेकिन जो लोकेशन है वो बहुत ज़्यादा रिमोट है, बहुत मुश्किल से वहां पे पहुंचा जाता है, as well as the magnitude of the spill, और जो स्पिलिंग हुई है वो बहुत लार्ज स्केल पे हुई है, तो इसको क्लीन करना बड़ा मुश्किल है। World Wide Fund describe this as second largest known oil leak in the modern Russia's history. तो वर्ल्ड वाइड फंड जो है उन्होंने कहा है कि ये second largest biggest second largest leak है, ऑयल लीक है रशिया की हिस्ट्री के अंदर इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, यानी क्वांटिटी के हिसाब से। जो सबसे बड़ा ऑयल लीक माना जाता है रशिया की हिस्ट्री में वो है क्रूड ऑयल का, यानी कि जिससे पेट्रोल बनाते हो आप। तो क्रूड ऑयल का स्पिल जब हुआ था कोमी रीजन के अंदर, जो कि नॉर्थ वेस्ट रशिया के अंदर है, 1994 में। सो, ये जो था कई कई महीने लगातार चला था, it was it took place over several months 1994 में। तो उसमें क्रूड ऑयल स्पिल हुआ था, तो ये सेकंड लार्जेस्ट ऑयल स्पिल माना जा रहा है रशिया की हिस्ट्री में। The declaration of the state of emergency would bring an extra forces and federal resources for cleanup of the effort. तो बेसिकली रशिया के इमरजेंसी लगाने से यहाँ पे क्या फायदा हमें हो रहा है उसकी बात की जा रही है। तो रशिया ने इमरजेंसी लगाई है ताकि जल्द से जल्द इस एरिया को क्लीन किया जा सके और जो एनवायरमेंटल लॉस है उसको मिटिगेट किया जा सके। सो डिक्लेरेशन ऑफ इमरजेंसी जब आप करोगे तो आप एक्स्ट्रा फोर्सेस को बुला सकते हो, और जो फेडरल यानी कि जो यूनियन गवर्नमेंट के, यूनिटरी गवर्नमेंट के, यूनियन गवर्नमेंट के जो भी रिसोर्सेज हैं उन सबको भी इकट्ठा किया जा सकता है ताकि जो क्लीनिंग का काम है वो जल्दी से जल्दी किया जा सके। Ambarnaya river is difficult to clean up because of the remote location and has no roads. और अंबरनिया को रिवर को क्लीन करने में एक और प्रॉब्लम है कि वहाँ पे रोड्स इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, यानी कि वहाँ पे पहुंचना भी बड़ा दुर्गम है, वहाँ पे पहुंचना बड़ा मुश्किल है, वहाँ पे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है। एंड ऑफ कोर्स जब आपके पास रोड इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है तो आप सारा सामान कैसे पहुंचाओगे, लोगों को कैसे पहुंचाओगे, और क्लीनिंग के लिए जो आपको इक्विपमेंट चाहिए वो कैसे पहुंचाओगे, तो वो अपने आप में एक और प्रॉब्लम है। इसके अलावा बूम ऑब्स्टेकल ऑब्स्टेकल्स की बात की है तो बूम ऑब्स्टेकल क्या होता है? An obstacle strung across the navigable stretch of water to control और ब्लॉक नेविगेशन। तो बूम ऑब्स्टेकल का मतलब क्या हुआ, सपोज करो ये रिवर है, तो इस एरिया के अंदर आपने इस तरह से नीचे की तरफ कुछ लगा दिया जो नीचे से ऊपर की तरफ आ रहा है, कोई प्लास्टिक लगा दिया या कोई और आपने चीज लगा दी जो कि पानी के कंट्रोल को ब्लॉक कर सकता है, फ्लो को रोक सकता है। तो स्पेशली एंशिएंट टाइम में इसको लगाया जाता था ताकि कोई शिप अगर बाहर की शिप आ रही है तो उसको रोका जा सके, तो एक किस्म से ये गेट का काम करता है, तो इसको बूम ऑब्स्टेकल कहा जाता है। तो ये बूम ऑब्स्टेकल्स भी लगाए गए हैं अंबरनिया रिवर के अंदर, लेकिन माना जा रहा है कि इतने इफेक्टिव नहीं होंगे क्योंकि तेल को रोकना तो बड़ा मुश्किल है ना।
क्योंकि तेल तो पानी के ऊपर तैर तूर के किसी भी तरीके से पार कर ही जाएगा, किसी ना किसी तरीके से वो निकल ही जाएगा। तो ये थोड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। इसके अलावा जब राष्ट्रपति जो है प्राइम जो आपके प्रेसिडेंट हैं पुतिन, व्लादिमीर पुतिन, उनसे पूछा गया कि क्या वो आग लगाने की सोच रहे हैं इस ऑयल को, क्योंकि ऑफ कोर्स ऑयल है तो जल जाएगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम आग लगाने की अभी तक ऐसा कुछ नहीं सोच रहे, क्योंकि इससे क्या होगा, और ज़्यादा बेसिकली पोल्यूशन ही बढ़ जाएगा, एयर पोल्यूशन बढ़ जाएगा इस एरिया के अंदर। तो हम इसको डाइल्यूट ही करेंगे, हम इसके अंदर केमिकल्स या जो रीजेंट्स होते हैं उनका इस्तेमाल करेंगे। एंड जो एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना है कि इस तरह से अगर हम देखा जाए तो हो सकता है कि पाँच से दस साल भी लग जाए पूरे ऑयल को क्लीन अप होने में। तो अगेन अगर इस तरह की कोई चीज़ हो जाती है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी कि पाँच दस साल में तो पता नहीं कितना एनवायरमेंटल डैमेज और हो जाएगा। सो अगेन हमारे लिए बहुत बड़ा एनवायरमेंटल हैजर्ड ये बन चुका है। तो अब क्या क्या किया जा सकता है? So there is a need to establish monitoring of water quantity downstreams up to the north of Pyasina river. तो अगेन हम मॉनिटरिंग कर सकते हैं वाटर्स की कि किस तरह का पानी जो क्वालिटी है जो नीचे जा रही है वो कैसी जा रही है। इसके अलावा जो डीजल फ्यूल है वो लाइटर होता है नॉर्मल ऑयल से, तो हो सकता है धीरे धीरे वो इवेपोरेट कर जाए। तो आपको पता है कि पेट्रोल और डीजल की एक प्रॉपर्टी है कि अगर आप उसे खुले में छोड़ते हो तो वो इवेपोरेट कर जाता है, भाप बन के उड़ जाता है। तो क्योंकि डीजल अगेन पेट्रोल का है, पेट्रोल से ही बना हुआ है, लाइटर भी होता है एक नॉर्मल ऑयल से, सपोज मस्टर्ड ऑयल है या क्रूड ऑयल भी है, तो इसके उड़ने के चांसेस, इवेपोरेट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो हमें थोड़ा सा जो संयम बरतना चाहिए, पेशेंस रखनी चाहिए, क्या पता ये इवेपोरेट ही हो जाए। लेकिन अगेन जो इसके अंदर जो टॉक्सिक केमिकल्स हैं उसको हम क्लीन अप नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो तो पानी में तब तक डिजोल्व हो जाएंगे। And burning of the fuel है वो बहुत ज़्यादा रिस्की होगा, as it will generate a lot of heat and lead to melting of ice. Burning of fuel तो वैसे भी मना कर दिया जो प्रेसिडेंट पुतिन है उन्होंने, पर अदरवाइज भी अगर हम एज अ वे देखें तो यहाँ पे आर्कटिक के रीजन में बहुत ज़्यादा मुसीबत हो जाएगी जलाने से, क्योंकि हीट बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होगी। इतना टन का इतना ज़्यादा टन जब ऑयल है आपका तो वो उतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा और आसपास सारी की सारी आइस है वो सारी की सारी आइस जो है वो पिघलने लग जाएगी। और हो सकता है और भी कोई परमाफ्रॉस्ट वाला एरिया हो जिसके अंदर बिल्कुल ही बॉर्डर लाइन केस चल रहा हो एंड वहां पे हीट बढ़ने से वो भी पिघलने लग जाए और कोई और डिजास्टर भी हो जाए आसपास। तो इसलिए बर्निंग ऑफ फ्यूल जो है वो अपने आप में बहुत रिस्की चीज़ है और इसीलिए उसको डाइल्यूट ही करना पड़ेगा रीजेंट से। रीजेंट्स मतलब अलग अलग केमिकल्स, जिससे कि इसको डिजोल्व किया जा सके या इसको इवेपोरेट किया जा सके या इसको हम कलेक्ट कर ले किसी तरीके से, तो वो हम ट्राई करेंगे। सो रीजेंट का मतलब क्या हुआ, कोई भी सब्सटेंस या कोई भी कंपाउंड जिसको हम किसी भी चीज़ में ऐड करते हैं जिससे कि कोई केमिकल रिएक्शन हो या कोई और चीज़ हो, या फिर हमें टेस्ट करना हो कि इस चीज़ को डालने से कोई रिएक्शन होगा या नहीं होगा। तो अगेन मैंने जैसा आपको बताया, कोई भी केमिकल या कोई भी सब्सटेंस हो जिससे कि हम इस चीज़ को क्लियर कर पाएँ। सो हमने अच्छे से मैप को देखा, अच्छे से कंट्रोवर्सी को समझा, इश्यूज को देखा, और ये आपके जी एस वन और जी एस थ्री दोनों में ही पूछा जा सकता है और डिजास्टर मैनेजमेंट के हिसाब से भी इससे सवाल पूछा जा सकता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।
तो चलिए अब आखिर में देख लेते हैं कि हम आपको बार बार कहते हैं आपको Unacademy प्लस ज्वाइन करना चाहिए, तो क्यों ज्वाइन करना चाहिए, क्या रीजंस हैं जिसके लिए हम आपको कहते हैं कि Unacademy प्लस किसी ऑफलाइन कोचिंग से बेटर है। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने favourite teacher से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको dedicated डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको Unlimited Access मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल जाता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं।
उसके बाद यहाँ पे Real-time interaction है टीचर्स के साथ। तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज doubt sessions ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया, उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजन वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपके एमसीक्यूज की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीजन से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ ही साथ उन चीज़ों को रिवाइज कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोस को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7। तो इस कोड से आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप 2 साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको 75% तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.